अस्सलाम वालेकुम। आज लाई मैं आप लोग के लिए Ramzan Special Dahi Bade ki recipe जो बहुत ही जल्दी बन जाती है और बहुत ही चटपटी सी होती है खाने में। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने एक बर्तन में यानी एक बाउल में दही ले लिया है। तो यहाँ पे मैंने ढाई चम्मच के करीब दही लिया है। दही को अच्छी तरह से फेंट लेना है। इसके बाद इसमें आधा चम्मच नमक डालना है, सादा नमक, और आधा चम्मच काला नमक डालना है। इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। दही में मैंने एक गिलास भर के पानी डाल दिया है। दही ज़्यादा ना गाढ़ी होनी चाहिए ना ज़्यादा पतली होनी चाहिए, बिल्कुल इस तरह से रहनी चाहिए। इसके बाद यहाँ पे मैंने चार से पाँच हरी मिर्च, चार लहसुन की कलियाँ, एक मुट्ठी से थोड़ा सा कम हरा धनिया और एक चम्मच ज़ीरा, इसे पीस के एक चटनी बना ली है। तो इस चटनी को दही में डाल देना है। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पे हमारी दही बन के तैयार हो गई है। इसे रख देना है साइड में। अब भजिया बना लेना है। तो यहाँ पे एक बर्तन लिया है, इसमें एक कटोरी मैंने बेसन डाल दिया है, एक चम्मच ज़ीरा डाला है, थोड़ा सा खाने का सोडा डाला है, थोड़ा सा नमक डाला है, हरी धनिया और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक गाढ़ा सा बैटर बना लेना है। इसमें हमने सोडा डाला है, मगर सोडा डालने के बाद भी हमें इसे दस मिनट तक अच्छी तरह से एक डायरेक्शन में फेंट लेना है। तो दस मिनट हो गया था मुझे इसे फेंटते हुए। तो ये बेसन की भजिया का बैटर बनके तैयार हो गया है। अब इसे फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पे एक कढ़ाई में मैंने तेल गर्म होने के लिए रख दिया था। इसमें एक एक करके भजिया डाल देना है। भजिए को फ्राई कर लेना है। इसे अल्टी पल्टी करके पका लेना है। तो यहाँ पे भजिया का कलर हल्का सा चेंज हो गया है। बस इसी तरह से हमें पकाना था इसे। इसे निकाल लेना है एक प्लेट में। अब इसे एक सादे पानी में डाल देना है। पानी में डालने के बाद इसे दस से पंद्रह मिनट रख देना है। इसके बाद इसका पानी निचोड़ के दही में डालते जाना है इस तरह से। तो सारे भजिया का पानी इस तरह से निचोड़ लेना है और दही में डाल देना है। तो यहाँ पे मैंने दही में इसे डाल दिया है। अब एक चम्मच ले लेना है, तेल ले लेना है। इसमें तेल जब गर्म हो जाए तो एक चम्मच ज़ीरा डाल देना है, कड़ी पत्ता डाल देना है और इसका तड़का दे देना है दही में। तो बहुत जल्दी बन जाने वाली ये dahi phulki ki recipe आप लोग ज़रूर ट्राई करें। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो रखिएगा अपना खूब सारा ख्याल, मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।